भरतपुर के कामा विधान सभा छेतर में अचाना कप्राधों का ग्राफ बढ़ गया है छेतर में हो रही घटनाओं को देख आम जन में भय का विशय बना हुआ है भरतपुर जिले के पहाड़ी चौराहे पर बदमाशों ने एक व्यक्ति को गोली मार दी जिसके चलते व्यक् की अस्पताल पहुँचाया गया बताया जा रहा है कि डीग निवासी प्रगुदयाल की गोली लगने से मौके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरा बाइक सवार गंभी रूप से घायल है जिनने पहाड़ी अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया गया है बताया जा रहा है की वापस लौट रहे सेल्समैन को अग्याद बदमाशों ने पहाड़ी चुराहे सीखरी रोड पर गोली मार दी जिसके चलते युवक की मौके पर ही मौत हो गई इस घटना से 20 मिनट पहले पहाड़ी कामा रोड बोल खेड़ा बिजली घर के समीप अग्याद बदमाशों ने दो पाइक सवार व्यक्तियों से हजारों रूपए की लूट पाट की जिसमें एक युवक के पैर में गोली लगी है जिनका इलाज भी कामा के राज की अस्पत सब्सक्राइब करने